अस्सलाम वालेकुम माय यूट्यूब फैमिली, कैसे हैं आप सब? मैं उम्मीद करती हूँ कि आप सब ठीक होंगे। अल्लाह पाक आपको हमेशा खुश और तंदुरुस्त रखे। ये छठा iftari ki tayari हम कर रहे हैं, मेरा फ़र्स्ट ब्लॉग है। तो आज हम तैयारी कर रहे हैं ज़ोहर के बाद से, यानी कि असर से पहले। तो सबसे पहले हम चना को बना लेंगे। दिन भर खाली पेट रहता है तो हमें रोज़ा खोलने के बाद यानी कि इफ़्तार की शुरुआत हमें कच्चा चना से करना चाहिए। इसके बहुत सारे फ़ायदे हैं। ये फ़ाइबर से भरा है और हमारी सुस्ती और थकान को दूर करती है और हमेशा एनर्जी बनी रहती है और हम फ्रेशनेस फ़ील करते हैं। तो इसे बनाने के लिए हम लिए हैं एक बड़ा प्याज, एक खीरा, आधा नींबू, दो टमाटर, दो से तीन हरी मिर्च है और धनिया पत्ती। इन सभी चीज़ों को हम बारीक बारीक कट कर लेंगे। आपको जितना बनाना होगा उसके हिसाब से सभी चीज़ों को लीजिएगा, ज़्यादा या कम। प्याज थोड़ा बड़ा था तो हम आधा ही लिए हैं। ये खाने में बहुत ही मज़े की लगती है, तो एक बार आप भी ज़रूर ट्राई कीजिएगा अगर नहीं बनाते होंगे तो। यकीन मानिए इसे खाने से बहुत ही जल्दी एनर्जी मिलती है। वैसे भी हमें खाली पेट रहने के बाद बहुत ज़्यादा तला हुआ चीज़ नहीं खानी चाहिए, सेहत के लिए अच्छा नहीं होता है। अब इन सभी चीज़ों को हम अच्छी तरह से मिला लेंगे नमक और नींबू डाल करके। आप चाहे तो इसमें चाट मसाले भी डाल सकते हैं। अब इसे हम तैयार करके अलग रख लेंगे। साथ में हम ब्रेड पकौड़ा बनाने की तैयारी कर रहे हैं। तो सबसे पहले हम दो कप बेसन लिए हैं, थोड़ा सा नमक और थोड़ा सा बेकिंग सोडा यानी कि आधा टीस्पून लिए हैं और अच्छी तरह से इसे मिला लेंगे। थोड़ा पतली हो गई है तो इसमें हम थोड़ा सा आधा कप और डालेंगे बेसन और इस तरह का बैटर तैयार कर लेंगे। तो देख सकते हैं इस तरह से बैटर हम तैयार किए हैं। अब इसे हम साइड में रख लेंगे। अब पकौड़े में डालने के लिए हम मसाला तैयार करेंगे। तो सबसे पहले हम एक पैन लिए हैं, उसमें थोड़ा सा सरसों तेल लेंगे। अब इसमें हम डालेंगे पचफोरन आधा चम्मच और बारीक कटा हुआ प्याज। अब इसे हम थोड़ा सा भून लेंगे।
अब हम इसमें डालेंगे अदरक लहसुन का पेस्ट एक चम्मच। आपको जितना बनाना होगा उसके हिसाब से सभी चीज़ें को तैयार कीजिएगा।
इसका कच्चापन दूर हो जाए इसलिए हम थोड़ा सा पानी डाले हैं। साथ में लाल मिर्च पाउडर, काली मिर्च पाउडर और जीरा पाउडर डाले हैं। आप अपनी पसंद के और भी मसाला ऐड कर सकते हैं और थोड़ा सा नमक, और इसे अच्छी तरह से भून लेंगे हम। तो देखिए मसाला हमारा भून चुका है और आलू को हम बॉईल करके रखे हुए थे, तो अब भुना हुआ मसाला में आलू को हम मिलाएंगे इस तरह से और मैश कर लेंगे। आप अपनी पसंद के और भी मसाले ऐड कर सकते हैं, लेकिन ये कम मसाले में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और इसमें हरी धनिया पत्ती डालेंगे हम और इसे अच्छी तरह से मिला लेंगे। तो हम छः से सात ब्रेड लिए हैं। तो इसका जो किनारे साइड है उसको हम निकाल लेंगे काट करके। आप चाहे तो नहीं भी निकाल सकते हैं, कोई फ़र्क नहीं पड़ता है। और इस तरह से हम कट कर लेंगे। तो तेल हमारा गरम है। अब कट किया हुआ ब्रेड में इस तरह से हम मसाला आलू को इस तरह से डालेंगे और डाल करके सभी को तैयार कर लेंगे। तो देख सकते हैं हम सभी को तैयार कर लिए हैं और थोड़ा सा बेसन को और थोड़ा सा मिला लेंगे हम इस तरह से और ब्रेड को इस तरह से लपेट करके तलेंगे। तेल हमारा गरम है, इस तरह से डालेंगे। इसका कलर चेंज ना हो तब तक तलेंगे। और इस तरह का ब्रेड पकौड़ा बहुत ही मज़े की लगती है खाने में।
तो ये फ्राई हो चुका है। अब हम दूसरा वाला को डालेंगे इस तरह से। और सभी को इसी तरह से हम फ्राई कर लेंगे। तो हमारा ब्रेड पकौड़ा तैयार है और आपको हम दिखा रहे हैं अंदर से किस तरह से, तो देख सकते हैं। और साथ में हम शरबत बनाने की तैयारी कर रहे हैं। तो थोड़ा सा हम पानी लिए हैं, इसमें हम दो से तीन चम्मच चीनी लेंगे और इसे कुछ मिनट के लिए ढक करके रख देंगे। तो देखिए दो तीन मिनट के बाद हम चीनी को किस तरह से मिला रहे हैं।
तो चीनी को अच्छी तरह से मिला करके इसमें हम पानी मिलाएंगे, नॉर्मल पानी, और साथ में नींबू का रस। और इसे भी अच्छी तरह से मिला करके हम इसमें दो चम्मच हम ग्लूकोज़ डालेंगे। ग्लूकोज़ से भी हमें बहुत ही जल्दी एनर्जी मिलती है, लेकिन बहुत ज़्यादा नहीं डालना है।
ऑरेंज फ्लेवर का ग्लूकोज़ में बहुत ही अच्छा टेस्ट आता है। और साथ में हम बर्फ़ का टुकड़ा डालेंगे और इसे हम साइड में रख देंगे ठंडा होने के लिए।
अब रोज़ा खोलने की तैयारी हो रही है, तो सभी चीज़ें को हम एक जगह रखेंगे। तो ये कुछ हम फ्रूट कट कर लिए थे और ये बॉयल चना है। इफ्तार और सहरी में हमें कम तला हुआ चीज़ ही खानी चाहिए, क्योंकि इसे खाने से हमें प्यास लग सकती है। हमेशा हल्की फुल्की चीज़ें खानी चाहिए जिसमें प्रोटीन और फाइबर ज़्यादा हो। ये चना दाल बड़ा है, इसका रेसिपी भी हम शेयर करेंगे इंशाल्लाह। और बाहर से हम समोसा मंगा लिए थे। अभी भी रोज़ा खोलने में थोड़ा टाइम बाकी है, तो इस वक्त हम दुआ करने के लिए बैठेंगे, क्योंकि इस वक्त दुआ करने से ज़रूर कबूल होती है। मैं उम्मीद करती हूँ कि मेरी वीडियो पसंद आई होगी, और अगर पसंद आई होगी तो लाइक, कमेंट, शेयर और सब्सक्राइब करना ना भूलें। अल्लाह हाफिज़।